नमस्कार दोस्तों, मैं प्राध्यापक बहिरम देवेंद्र आप सभी लोगों का भारतीय साहित्य चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम लोग जिस कहानी की चर्चा करने वाले हैं वह है उपन्यास सम्राट, कहानी सम्राट प्रेमचंद की सुप्रसिद्ध कहानी सवा शेर गेहूं। हम सभी लोग जानते हैं जमींदारी प्रथा प्रथा महाजनी प्रथा, इन सभी लोगों ने किसानों का, मजदूरों का मजदूरों का शोषण किया है और यही शोषण का वर्णन हमें प्रेमचंद जी की कहानियों में प्राप्त होता है। प्रेमचंद जी की सामाजिक कहानियां जो है, इसमें विशेष रूप से किसान किसान, मजदूर, मध्यम वर्ग और ग्रामीण परिवेश के वर्गों का चित्रण हमें प्राप्त होता है। प्रेमचंद जी जहां रहते थे वहां पर भी ऐसा ही वातावरण था, बंधुआ मजदूरी का चलन था। ऐसे समय सवा सेर गेहूं जैसी कहानी हमें आज भी उस समय की दाहकता का परिचय दिलाती है। किस प्रकार से साहूकारी प्रथा और वहां की महाजन प्रथा जो थी वह किसानों का, मजदूरों का शोषण करती थी और विशेष रूप से इसके कौन से कारण हो सकते हैं मजदूरों के शोषण का, यह भी हमें सवा सेर गेहूं जैसी कहानी हमें प्रकट करती है। इस कहानी की कथा वस्तु मैं संक्षेप में आपके सामने रखना चाहूंगा। शंकर, इस कहानी के दो ही पात्र महत्वपूर्ण हैं, एक है विप्रजी और दूसरा शंकर। इस कहानी में मैं अधिक विश्लेषण न करते हुए मैं इसका सार आपके सम्मुख रखना चाहूंगा। शंकर एक गरीब किसान है और गरीब किसान की एक मानसिकता होती है कि वह कभी-कभी अनपढ़ होने के कारण वह अंधश्रद्धालु भी होता है। श्रद्धा के नाम पर वह सब कुछ त्यागने की बात करता है और इसके परिणाम स्वरूप वह अपने जीवन को भी दांव पर लगा सकता है। ऐसा हमारा शंकर। शंकर एक सीधा साधा गरीब, दुनिया के छल प्रपंच से दूर, उसे कपट कभी पता नहीं था, वह सीधा था। एक दिन उनके घर एक महात्मा जी आए। महात्मा जी आने के कारण उस समय साधु संतों को, साधु संत अगर कोई अपने घर आ जाते थे तो उनका, उनकी आवभगत होती थी, उनका स्वागत होता था, क्योंकि गरीब किसान अपने घर में किसी महात्मा को देखने के बाद बड़ा आनंदित होता है। ऐसा ही शंकर आनंदित होता है। एक महात्मा जी उनके घर पधारे। उनके घर आते ही शंकर को लगा कि हमारे यहाँ भगवान पधार गए हैं। वह खुश हुए, लेकिन महात्मा जी के आवभगत करते समय उसे ध्यान में आया कि हमारे घर में जौ का आटा है, तो जौ के आटे से की रोटी कैसे खिला सकते हैं महात्मा जी को। इसलिए उन्होंने, शंकर ने सोचा कि चलो मैं गेहूं लेकर आता हूं। आसपास गेहूं का आटा मांगा, लेकिन कहीं पर मिला नहीं। इसीलिए वो चल निकला यहां वहां से गेहूं उपलब्ध कराने के लिए। जब रास्ते में ही उन्हें विप्र जी मिल गए। अब विप्र जी मिलने के बाद वो खुश हो गया। उन्होंने अपनी व्यथा विप्र जी से कही कि मुझे गेहूं चाहिए। विप्र जी ने सवा सेर गेहूं तोल कर दे दिए।
और देने के बाद इसके मन में आया, विप्र जी को हम साल में दो बार खलियानी देते हैं। देखिए, खलियानी देना ये गांव की एक प्रथा है दोस्तों। खलियानी इसका मतलब कि उस समय ये जो साधु, ये जो ब्राह्मण वर्ग होता था, ये लोग क्या करते थे, पूजा पाठ वगैरह साल में अगर कभी जरूरी होती, चाहे शादी हो, मुंडन हो, ब्याह हो या अंतिम संस्कार हो, सब कुछ हो, तो ऐसे समय ये लोग पूजा पाठ करवा देते थे। और इसलिए सारे किसान वर्ग, मजदूर वर्ग क्या करते थे, पूरे साल में जो भी फसल खलियान में आती थी उस समय उस फसल में से कुछ हिस्सा इन लोगों को दे देते थे। इसे कहते हैं खलियानी। और हमेशा हमारे शंकर को लगा सवा सेर गेहूं तो शंकर ने शंकर ने सोचा कि खलियानी के समय विप्र जी के सवा शेर गेहूं लौटा देगा और घर आकर अपनी स्त्री से आटा पिसवा कर महात्मा जी को भोजन कराया। महात्मा जी भी रात्रि का विश्राम करके सुबह चले गए। फिर उस सवा शेर गेहूं के बदले शंकर का क्या हश्र हुआ, यही इस कहानी की शुरुआत है। मतलब एक महात्मा जी आते हैं और एक सामान्य किसान के घर भोजन करते हैं। सामान्य किसान किसान जो है शंकर बड़े प्यार से उसको उनको भोजन देता है। सवा सेर गेहूं विप्र जी के पास से लेकर आता है। विप्र जी को ये सोचता है कि सवा सेर गेहूं तो है, इन सवा सेर गेहूं को हम लोग क्या करेंगे, बाद में मैं खलियानी के समय थोड़ा ज्यादा दे दूंगा। ऐसा करके शंकर इस बात को भूल जाता है। कहानी शुरू होती है महात्मा जी के जाने के बाद। शंकर ने सोचा सवा सेर गेहूं विप्र जी को क्या दूं, खलियानी देते समय पंसेरी के बदले से ऊपर कुछ दे दूंगा। और उस समय पसेरी के डेढ़ पसेरी गेहूं विप्र जी को भी दे दिए और अपने आप को ऋण से मुक्त समझकर शंकर ने कोई चर्चा न की। देखिए, जब शंकर के खलियान में विप्र जी पहुंचे, उन्होंने खलियानी दी और ऊपर से ज्यादा गेहूं भी दे दिए, सवा सेर से भी ज्यादा दे दिए। ये भी विशेष बात है, ध्यान में रखिएगा, सवा सेर से भी ज्यादा गेहूं दे दिए। और शंकर को लगा मन ही मन कि मैंने जो गेहूं दिए हैं, इसका अर्थ मैंने जो सवा सेर गेहूं दिए थे उस ऋण से अपने आप को शंकर ने खुद मुक्त समझ लिया। दोस्तों, ये भावना हम लोगों में भी होती है। अगर जैसे रास्ते में जाते जाते आपको कोई चाय पिलाता है, इसका मतलब आप लोगों को लगता है कि इन भाई साहब ने, मेरे मित्र ने मुझे चाय पिलाई है, तो दूसरे दिन, दूसरे तीसरे दिन हम लोग क्या करते हैं, चाय पिला देते हैं। हम सोचते थोड़े ही है कितने की चाय पिलाई, क्या पिलाई, ये लिखकर थोड़ा रखते हैं। लेकिन ये सहज मनोभाव होता है कि आपको कोई अगर सहयोग थोड़ा बहुत देता है तो वही सहयोग हम लोग दे देते हैं, लेकिन हम बोल के नहीं दिखाते, क्योंकि यही एक संस्कार होते हैं। और इसी संस्कारों के कारण शंकर को भी लगा खलियानी के लिए, खलियानी में ही ज्यादा गेहूं उन्होंने दे दिए, शंकर ने दे दिए। किंतु शंकर को क्या पता था कि उसे उस गेहूं को चुकाने के लिए दूसरा जन्म लेना पड़ा, क्योंकि विप्र जी ने उस समय कोई बात नहीं की। लेकिन वो सवा शेर की बात कब हुई? जब ये जो विप्र जी थे वह महाजन बन गए, साहूकार बन गए। और साहूकार बनने के बाद सात साल बाद अचानक विप्र जी ने शंकर को राह में रोककर कहा, सात साल बाद बाद विप्र जी ने शंकर को राह में रोककर कहा, तेरे साढ़े पांच मन गेहूं उधार है। उन्होंने किस प्रकार भोले भाले शंकर को कर्म कांड संबंधी बातों में उलझाकर डरा दिया। अब देखिएगा, सात साल पहले के तुम्हारे साढ़े विशेष रूप से सवा सेर गेहूं उधार है और उस कब दोगे तुम? क्योंकि ऐसे उधार मांगा हुआ चुकाना पड़ता है और ईश्वर का वास्ता देकर डरा कर, मैं तो अपनी भाषा में कहूंगा, ये लोग क्या करते हैं, ईश्वर का नाम लेकर सामने वाले के डर का फायदा उठाकर कहते हैं। और हमारे विप्र जी ने क्या कहा, सवा सेर गेहूं के बदले वो कितने हो गए सात साल में? साढ़े पांच मन गेहूं, साढ़े पांच मन गेहूं उधार है। उन्होंने किस प्रकार भोले भाले शंकर को कर्मकांड की बातों में उलझा दिया और कहा, तूने अगर ये साढ़े पांच मन गेहूं अगर चुकाए नहीं तो तुम्हें नरक में जाना पड़ेगा। ये सारा डर शंकर के मन में डाल दिया। उसके बाद शंकर ने कहा, ठीक है, तो फिर उसके गेहूं के दाम लगाकर मैं क्या करता हूं, तू अगर साढ़े पांच मन दे नहीं सकता तो एक काम कर। शंकर ने अपनी विपदा सुनाई। उसके बाद इन्होंने कहा कि उस गेहूं के साठ रुपए दाम लगाकर उसके दस्तावेज बनाए गए, तीन रुपए सैकड़े सूद भी लिखा गया। शंकर ने साल भर एक समय भोजन किया। रात को रोटियां केवल पुत्र के लिए बचाई जाती थी। पूरे एक साल में साठ भी जमा हो गए, किंतु पंद्रह रुपए ब्याज क्या, क्या, क्या करे, यह प्रश्न शंकर के पास था। इस कहानी में पूरा वर्णन है शंकर की परिस्थिति कितनी गंभीर होती है। भाई उसका बंटवारा करके अलग हो जाता है। भाई के जाने के बाद शंकर की स्थिति क्या होती है, एक वक्त का खाना पड़ता है, अपने बेटे को ही रोटी देता है। ये बेचारा शंकर ऐसे ही रहता है और अपने पैसे चुकाने की कोशिश करता है। साठ रुपए देने के बाद भी पंद्रह रुपए ब्याज का क्या करे, ये प्रश्न शंकर के सामने है। शंकर ने सोचा इतना तो विप्रजी माफ कर देंगे, किंतु विप्रजी कहां मानने वाले थे। और अब शंकर का सारा संयम और निराशा में बदल गया था, क्योंकि विप्रजी ने कह दिया था कि अब क्या करो, कि शंकर को लगा था ये पंद्रह माफ कर देंगे, लेकिन विप्रजी ने माफ नहीं किया और पूरा संयम खो चुका था शंकर, परिवार बिखर गया था। और जब भी हम लोग संयम खो चुकते हैं तो हम निराशा की गर्तता में चले जाते हैं। जब हमें कोई रास्ता नहीं दिखाई देता तो हम निराश हो जाते हैं। शंकर ने भी क्या किया, थोड़ा सा नशेड़ी हो गया।
शराब पीने लगा, गांजा फूकने लगा। अब वो निराशा की ओर चला गया। अब उसे मेहनत पर विश्वास नहीं था। मेहनत पर कब विश्वास उठ जाता है मनुष्य का? मेहनत करने के बाद भी अगर उसका फल सामने वाले से नहीं मिलता तब निराश हो जाता है। शंकर जैसे हजारों किसान, हजारों मजदूर कभी-कभी हम लोग देखते हैं निराशा की गर्तता में, अंधेरे में डूब जाते हैं। ऐसे ही मतलब प्रेमचंद जी कितना सटीक लिखते हैं कि आशा ही उत्साह की जननी है, आशा में तेज है, बल है, जीवन है। लेकिन विप्र जी ने उसकी आशा की सारी बातें नष्ट कर दी थी। अब विप्र जी ने क्या किया था, कोई भी आशा उसके सामने रखी नहीं थी। और शंकर को तो अब मेहनत से चिड़ी हो चुकी थी। आखिर कपड़ों में भी चकती और लगने की भी सीमा होती है। वो नशे की ओर उन्मुख हो गया। उसके बाद एक दिन अचानक शंकर को विप्र जी ने बुलाया और कहा, साठ रुपए गेहूं वाले दस्तावेज दिखाए जो उसके कटने के बाद भी बढ़कर एक सौ बीस रुपए हो गए और आज फिर शंकर जीवन भर का गुलाम बन गया। इसका अर्थ क्या हुआ, एक सौ बीस रुपए कौन चुकाएगा? विप्र जी ने कहा। और विप्र जी ने कहा, आप क्या करो, तुम क्या करो, मेरे खेतों में काम करो, तुम्हारा बेटा और <laughs> पत्नी तो है ही, तुम मेरे खेतों में काम करो, जितनी मजदूरी होगी वह मजदूरी मैं इन कर्जे में से काट लूंगा। ये सारी स्थिति हो गई, मतलब तुम्हारा कर्जा भी चुकता हो जाएगा और तुम्हें काम भी मिल जाएगा। ऐसे करके मजदूरी की ओर हमारे शंकर को गुलाम बनाया गया। उसके जीवन में, <coughs> उसके पूरे जीवन में गुलाम, पूरे शंकर के पूरे जीवन ने गुलामी स्वीकार कर ली। विप्र जी ने कहा कि आज से तू और तेरे बाद तेरा बेटा, मतलब शंकर तो चला गया, शंकर की विप्र जी की गुलामी करते करते पूरी जिंदगी खत्म हो गई। अब शंकर जाने के बाद विप्र जी ने उसके बेटे का गला पकड़ लिया। और आज ऐसे हजारों विप्र जी हैं जो मजदूरों के, किसानों के गले पकड़ पकड़ कर उन्हें निराशा की गर्तता में ले जाते हैं। प्रेमचंद जी कहते हैं ये कपोल कल्पित नहीं है, ये कथा जो है ऐसी है कि आपको कहीं ना कहीं शंकर मिल जाएगा, कहीं ना कहीं ऐसे विप्र मिल जाएंगे जो अन्याय अत्याचार करते हैं और हम लोगों को गुलाम बनाते हैं। ये भारत की किसानों की भयावह स्थिति, यथार्थता प्रेमचंद जी स्वतंत्रता पूर्व ये हमारे सम्मुख रखते हैं। और आज भी ये कहानी, अ, प्रासंगिक हो जाती है जब हम लोग देखते हैं दोस्तों। इस कहानी का उद-, इस कहानी का उद्देश्य यह है कि हम लोग देखते हैं कि आज में महाराष्ट्र में किसान आत्महत्या करते हैं, आज भी हम लोग जगह-जगह पर मजदूरी करने वाले लोग देखते हैं, जगह-जगह पर कर्जों के में डूब जाने के बाद अपने आप को खत्म करने वाले लोग देते हैं, देखते हैं। प्रेमचंद साहूकारी प्रथा का चित्रण करते हैं, बंधुआ मजदूरी का प्रथा का चित्रण करते हैं इस कहानी के माध्यम से। सामान्य भोले किसानों का मानसिक, आर्थिक और शारीरिक शोषण का ये उदाहरण हमारे सम्मुख र-, रखते हैं। भारतीय समाज की साहूकारी वर्ग से त्रस्त किसान मजदूर वर्ग की दशा का चित्रण यहाँ पर प्रेमचंद व्यक्त करते हैं। मतलब हम लोगों को किसानों की इस अवस्था को पहुंचाने वाले साहूकारी प्रथा का विरोध यहाँ पर व्यक्त करने की मनोकामना प्रेमचंद रखते हैं। लेकिन शंकर जैसे किसानों की अवस्था क्या होती है, ये बड़े ही मर्म पद्धति से, भावनिक पद्धति से, और शंकर जैसे जो पहले किसान होते हैं, बाद में बाद में बंधुआ मजदूरी करते करते पूरी जिंदगी खत्म हो जाती है, फिर उसके बेटे को वह कर्जा चुकाना पड़ता है। ये सारा जो जो क्रियाकलाप या इस कहानी में दिया गया है ये भयंकर है। दोस्तों, इस कहानी में इतना ही याद रखिएगा कि शंकर और विप्र जी, शंकर ने विप्र जी से महात्मा को खिलाने, महात्मा जी को खिलाने के लिए, आओ भगत के लिए सवा सेर गेहूं लिए थे। सवा सेर गेहूं के कितने हो गए? साढ़े पांच मन। सात साल के बाद विप्र जी उनके पास गए और बोले कि साढ़े पांच मन तेरा गेहूं बाकी है। साढ़े पांच मन के बाद साठ रुपए के हिसाब से उस पर कर्जा रखा गया। वो पैसे चुकाने के बाद पंद्रह रुपए ब्याज चुकाना नहीं सका, तो उस पंद्रह रुपए के बाद में एक सौ बीस रुपए हो गए। और उस एक सौ बीस रुपए होने के बाद शंकर पूरा निराश हो चुका था। उस समय शंकर ने, ने उनकी गुलामी धारण कर ली। शंकर को अपने खेतों में काम करवाया, बंधुआ मजदूर बना दिया। शंकर की पूरी जिंदगी खत्म हो गई, शंकर मर गया। मरने के बाद उसके बेटे की गर्दन विप्र जी ने पकड़ ली। यही इस कहानी को का अंत भयावह है। और इस प्रकार से प्रेमचंद जी ने बंधुआ मजदूरी का, किसानों का चित्रण हमारे सम्मुख यथार्थ रूप में रखा है।